नमस्कार, आप देख रहे हैं 4PM मैं हूं आपके साथ सिमरन। राजधानी दिल्ली से सटे राज्य हरियाणा में विधानसभा चुनावों को लेकर प्रदेश का सियासी पारा चढ़ा हुआ है। प्रदेश में सियासी हलचल काफी बढ़ी हुई है। सभी राजनीतिक दल अपनी अपनी तैयारियों में जुटे हुए हैं और अपनी अपनी जीत की रणनीति तैयार करने में लगे हुए हैं। इस बीच प्रदेश में सत्ताधारी दल भाजपा की मुश्किलें लगातार बढ़ती चली जा रही हैं। जब से भाजपा ने अपने उम्मीदवारों की पहली सूची जारी की है, तब से भाजपा के अंदर लगातार ही भगदड़ मची हुई है, क्योंकि 67 प्रत्याशियों का ऐलान करने के बाद से बीजेपी में बगावत और अंतरकलह की जो आग लगी है वो अब बुझने का नाम नहीं ले रही है। उस आग में लगातार भाजपा नेता पार्टी से किनारा कर आहुति डालने का काम कर रहे हैं। उम्मीदवारों की सूची जारी होने के बाद से भारी संख्या में नेताओं व कार्यकर्ताओं ने भाजपा से किनारा किया है और पार्टी पर सम्मान न देने और योग्यता के अनुसार पद न देने के आरोप भी लगाए हैं। चुनाव के मुहाने पर इस तरह बड़े बड़े नेताओं व पुराने कार्यकर्ताओं का पार्टी छोड़ना और उसको लेकर बयान देना भाजपा को चुनावों में भारी नुकसान पहुंचा सकता है। यही कारण है कि हरियाणा में भाजपा आए दिन मुश्किलों में पड़ती जा रही है और हर बीतते दिन के साथ बीजेपी के फिर से हरियाणा की सत्ता में वापसी की उम्मीदें भी धुंधली होती जा रही हैं, क्योंकि पार्टी छोड़ने वाले नेता प्रदेश नेतृत्व मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी पर भी सवाल उठा रहे हैं। ऐसे में अब भाजपा के लिए हरियाणा में एक तरफ कुआं है तो एक तरफ खाई, क्योंकि एक ओर विपक्ष बीजेपी को घेरने और उस पर आरोप लगाने के कोई भी मौके नहीं छोड़ रहा है, तो वहीं दूसरी ओर जिस तरह से पार्टी के अंदर बगावत उठी हुई है, नेताओं का पार्टी छोड़कर जाने का सिलसिला चल रहा है, उसने मोदी शाह का बीपी और बढ़ा दिया है। नेताओं का पार्टी छोड़ने का सिलसिला लगातार जारी है। इस बीच आज भाजपा को एक और बड़ा झटका लगा है। सिरसा से पूर्व विधायक बलकौर सिंह ने भाजपा से इस्तीफा दे दिया है। इसके साथ ही बलकौर सिंह ने कांग्रेस पार्टी में शामिल होने की घोषणा भी की। बलकौर सिंह पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा के नेतृत्व में कांग्रेस ज्वाइन करेंगे। इस दौरान बलकौर सिंह ने भाजपा पर उन्हें उचित मान सम्मान न देने के भी आरोप लगाए हैं। बीजेपी पर निशाना साधते हुए बलकौर सिंह ने कहा कि उन्होंने पिछले पांच वर्षों तक पार्टी की तन मन धन से सेवा की, लेकिन इसके बावजूद उन्हें वो मान सम्मान और सरकारी पद नहीं मिला जिसके वे लायक थे, इसलिए अब मैं भाजपा छोड़कर कांग्रेस में शामिल हो रहा हूं। इसके अलावा बेरी विधानसभा सीट से भारतीय जनता पार्टी की टिकट न मिलने से नाराज भाजपा किसान मोर्चा के जिला अध्यक्ष अमित अहलावत ने भी पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने सभी पदों से त्याग पत्र देकर भाजपा को अलविदा कह दिया है। अमित ने सोशल मीडिया पर पोस्ट डालकर अपने इस्तीफे की जानकारी दी और साथ ही निर्दलीय चुनाव लड़ने की घोषणा की है। बीजेपी में भारी संख्या में नेताओं व कार्यकर्ताओं का पार्टी छोड़ने का सिलसिला लगातार जारी है। पार्टी के अंदर मची अंदर कलह और नाराजगी थमने का नाम नहीं ले रही है। भाजपा के अंदर से नाराजगी इसलिए भी देखने को मिल रही है क्योंकि पार्टी ने अपनी पहली सूची में कई विधायकों के टिकट काटे हैं, जिसकी वजह से उन विधायकों व उनके समर्थकों में नाराजगी साफ देखी जा सकती है। वहीं दिलचस्प बात यह है कि बीजेपी की पहली सूची से उसके अपने नाराज हैं, क्योंकि पार्टी ने उनके टिकट काटे हैं या उन्हें साइडलाइन किया है। लेकिन दूसरी तरफ लिस्ट में जेजेपी के तीन पूर्व विधायकों को टिकट दिया गया है, जिसमें देवेंद्र सिंह बबली, रामकुमार गौतम और अनूप धानक के नाम शामिल हैं। पार्टी ने देवेंद्र सिंह बबली को टोहाना, अनूप धानक को उकलाना से और रामकुमार गौतम को सफेदों से टिकट दिया है। ऐसे में अपनी अनदेखी से नेता नाराज हैं और पार्टी छोड़ रहे हैं। लगातार लग रहे झटके अब भाजपा के लिए परेशानी का सबब बनते जा रहे हैं, क्योंकि प्रदेश में बीजेपी की हालत पहले से ही काफी पतली नजर आ रही है। ऊपर से अब जितना जितना चुनाव करीब आता जा रहा है वैसे ही पार्टी को लग रहे हैं झटके और अपनों की नाराजगी पार्टी के लिए और भी परेशानियां बढ़ा रही है। इसका अंदाजा कहीं ना कहीं भाजपा को भी है, इसीलिए पार्टी अब नेताओं को मनाने का भी प्रयास कर रही है। हालांकि अभी तक उसमें उसे कोई सफलता मिलती नजर नहीं आ रही है, लेकिन हरियाणा बीजेपी और पार्टी का केंद्रीय नेतृत्व भी इस बात को जानता है कि विधानसभा चुनाव में एक, इस बार एक एक वोट के लिए कांटे की लड़ाई है और ऐसे में बागी नेताओं को नहीं मनाया गया तो राज्य में फिर से सरकार बनाने का जो सपना है वो अधूरा ही रह जाएगा। हरियाणा बीजेपी से बगावत करने वाले बड़े नेताओं में सबसे पहला नाम सिरसा जिले की रानिया विधानसभा सीट से चुनाव जीतने वाले पूर्व कैबिनेट मंत्री रणजीत सिंह चौटाला का है। रणजीत चौटाला देश के पूर्व उप मुख्यमंत्री देवीलाल के बेटे हैं और हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री ओम प्रकाश चौटाला के भाई हैं। इस लिहाज से हरियाणा की राजनीति में रणजीत चौटाला का सियासी कद ऊंचा है। चौटाला ने पिछला विधानसभा चुनाव रानिया सीट से निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर जीता था और बीजेपी की सरकार को समर्थन दिया था। बीजेपी ने रणजीत चौटाला के कद को देखते हुए उन्हें हरियाणा में बिजली जैसा अहम महकमा दिया था और इस साल मार्च में उन्हें पार्टी में शामिल किया गया था और हिसार लोकसभा सीट से टिकट भी दिया गया था। हालांकि वो हिसार से हार गए थे, लेकिन अब बीजेपी ने उन्हें टिकट नहीं दिया है, जिसके बाद रणजीत चौटाला ने स्पष्ट रूप से कहा कि वो रानिया सीट से किसी भी सूरत में चुनाव जरूर लड़ेंगे। बीजेपी ने यहां से शीशपाल काम्बोज को उम्मीदवार बनाया है। बीजेपी ने पिछले पांच सालों में खुद की खुद ही रणजीत चौटाला का सियासी कद बढ़ाया था और चूंकि वो हिसार से लोकसभा का चुनाव लड़ रहे हैं और देवीलाल के परिवार से आते हैं, इसलिए रणजीत सिंह चौटाला के पास सियासी पहचान का कोई संकट हरियाणा में नहीं है। विशेषकर हिसार और सिरसा के इलाकों में उनकी अच्छी खासी पहचान है। अगर बीजेपी उन्हें मनाने में कामयाब नहीं हुई और उन्होंने विधानसभा का चुनाव लड़ा तो वो रानिया सीट पर बीजेपी का नुकसान करेंगे ही। सिरसा और हिसार में भी उनके समर्थक बीजेपी से किनारा कर सकते हैं, जिससे बीजेपी को प्रदेश में भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है। यही नहीं, बीजेपी के लिए एक और बड़ी मुश्किल हिसार विधानसभा सीट पर होने वाली है। कुरुक्षेत्र से बीजेपी सांसद नवीन जिंदल की मां और हरियाणा सरकार की पूर्व कैबिनेट मंत्री सावित्री जिंदल टिकट मांग रही थी, लेकिन पार्टी ने उन्हें टिकट नहीं दिया। इसके बाद सावित्री जिंदल ने निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। हालांकि अब पार्टी उन्हें मनाने की कोशिश कर रही है, क्योंकि जिंदल परिवार आर्थिक रूप से काफी सक्षम है। सावित्री जिंदल और उनके पति ओपी जिंदल हिसार से विधायक रह चुके हैं। ओपी जिंदल और सावित्री जिंदल भूपेंद्र सिंह हुड्डा की अगुवाई वाली हरियाणा सरकार में मंत्री भी रह चुके हैं। अब बीजेपी को सावित्री जिंदल के साथ ही कुरुक्षेत्र से अपने सांसद नवीन जिंदल की भी नाराजगी का सामना करना पड़ सकता है। अगर नवीन जिंदल अपनी मां के समर्थन में आकर चुनाव प्रचार करेंगे तो निश्चित रूप से इससे हिसार और कुरुक्षेत्र के बीजेपी के समर्थकों में अच्छा संदेश नहीं जाएगा। हरियाणा में एक और सीट बवानी खेड़ा पर बीजेपी को मुश्किल होगी। बीजेपी ने यहां से नायब सिंह सैनी सरकार में राज्य मंत्री का दायित्व संभाल रहे विशंभर वाल्मीकि की जगह पर कपूर वाल्मीकि को टिकट दिया है। हरियाणा के दलित राजनीति में विशंभर वाल्मीकि ऐसे नाम हैं जिनकी चर्चा बवानी खेड़ा विधानसभा सीट से बाहर भी होती है। प्रदेश की सियासत में दलित समुदाय की आबादी इक्कीस है और विशंभर वाल्मीकि का टिकट कटने के बाद उनके समर्थकों ने हरियाणा में कई जगहों पर जबरदस्त नाराजगी जताई है। विशंभर वाल्मीकि का बवानी खेड़ा हल्के और वाल्मीकि समाज के लोगों ने में अच्छा प्रभाव है। अगर विशंभर वाल्मीकि नहीं माने और चुनाव लड़े तो BJP को बवानी खेड़ा में और वाल्मीकि समुदाय के वोटरों का नुकसान हो सकता है। साथ ही congress लोकसभा चुनावों से ही जिस तरह से संविधान का मुद्दा उठाकर BJP को दलित विरोधी बताई आई है, ऐसे में इसका भी नुकसान BJP को उठाना पड़ सकता है। BJP के एक और नेता कर्णदेव काम्बोज ने पार्टी में अपने सभी पदों से इस्तीफा दे दिया है। वो इंद्र विधानसभा सीट से टिकट मांग रहे थे। BJP ने यहाँ से रामकुमार कश्यप को टिकट दिया है। इसके बाद एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें साफ दिखा कि कर्णदेव कंबोज के द्वारा बगावत करने के बाद जब मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी उन्हें मनाने के लिए पहुंचे तो काम्बोज ने उनसे हाथ मिलाने तक से इनकार कर दिया। काम्बोज हरियाणा में BJP ओबीसी मोर्चा के अध्यक्ष थे। उन्होंने इस्तीफा देने के बाद कहा कि BJP में अब गद्दारों को तवज्जो दी जा रही है। काम्बोज ओबीसी समुदाय से आते हैं। ऐसे में काम्बोज की नाराजगी का खामियाजा भाजपा को पूरे ओबीसी समाज पर प्रभावित कर सकता है। अगर काम्बोज विधानसभा चुनाव लड़े तो BJP को ओबीसी मतदाताओं की बेरुखी का सामना करना पड़ सकता है। 2014 में काम्बोज इंद्री से ही चुनाव जीते थे। हालांकि अब काम्बोज के सियासी कद को देखते हुए ये कहा जा रहा है कि BJP इंद्री सीट से उम्मीदवार बदलने पर विचार कर सकती है। इसके अलावा सोनीपत विधानसभा सीट से भी BJP को बगावत का सामना करना पड़ रहा है। यहाँ पूर्व मंत्री कविता जैन बगावत पर उतर आई हैं। BJP की ओर से सोनीपत से कुछ महीनों पहले congress छोड़कर आए सोनीपत के मेयर निखिल मदान को टिकट देने पर कविता जैन और उनके समर्थकों नाराज हो गए थे और बगावत पर उतर आए थे। कविता जैन ने पार्टी नेतृत्व से कहा कि वो 8 सितंबर को बैठक करेंगी। उन्होंने पार्टी को अल्टीमेटम भी दिया है कि तब तक भाजपा अपने उम्मीदवार को बदल दे, वरना वो अपने समर्थकों से बातचीत कर आगे का फैसला लेंगी। कविता जैन सियासी रूप से काफी सक्रिय हैं और हरियाणा BJP में का, पार्टी का महिला चेहरा भी मानी जाती हैं। अगर वो विधानसभा का चुनाव लड़ती हैं तो सोनीपत सीट पर BJP को नुकसान हो सकता है। जाहिर है कि पहली सूची के बाद से जिस तरह से भाजपा में बगावत मची है और बड़े-बड़े चेहरे पार्टी का साथ छोड़ रहे हैं, उसने हरियाणा में BJP को और भी कमजोर कर दिया है, जिसका नुकसान भाजपा को उठाना पड़ेगा। फिलहाल देखते हैं कि क्या BJP इन बागियों को मना पाती है या उनके जाने से होने वाले नुकसान की भरपाई कर पाती है या फिर नहीं। इस खबर में फिलहाल बस इतना ही। ऐसी तमाम राजनीतिक खबरों के लिए बने रहें और जुड़े रहें 4PM के साथ। धन्यवाद।